नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल में। आज एक बहुत बड़े ग्रह 29 जून को वक्री परिस्थिति में हो जाएंगे। शनि महाराज की बात कर रहा हूं। 29 जून को शनि महाराज रात्रि को वक्री परिस्थिति में हो जाएंगे और ये 15 नवंबर, तो लगभग 137 डेज का ये जो समय है, शनि महाराज वक्र गति से उल्टी चाल चलते हुए नजर आएंगे। परिवर्तन है, ग्रह जिस चाल से पहले चल रहा था अब उल्टा चलना शुरू हो गया है। तो एक चीज तो यहाँ पर दिखाई दे रही है कि कुछ ना कुछ परिवर्तन यहाँ पर इस गोचर में दिखाई देगा। और मीन राशि वालों की आज मैं विशेष तौर पर बात करने वाला हूं कि इस परिवर्तन का आपको शुभ परिणाम मिलना है कि कोई दुष्परिणाम मिलना है, ये हमने आज समझना है। क्योंकि पहले ही आप जो है वो शनि की साढ़े साती का दुष्प्रभाव लिए हुए हैं। काम में विघ्न बाधाएं आती हैं साढ़े साती के प्रभाव में, मानसिक व्यथाएं, चिंताएं बढ़ जाती हैं, काम में रुकावटें आती हैं। परंतु अब वही ग्रह जो आपके चंद्रमा को दूषित कर रहा है, जो राशि स्वामी मीन राशि के स्वामी चंद्रमा देवगुरु बृहस्पति को और जो चंद्रमा आपके विराजमान है उसको दूषित कर रहा था, अब वो खुद स्वयं वक्र गति में हो गया है। उल्टी चाल पीछे की ओर एक तरह से उनकी गति हो गई है। मकर राशि की तरफ जाने की प्रयास कर रहे हैं। कुछ अधूरे कार्य जो आपके लाभ स्थान से संबंधित शनि महाराज के रह गए थे, एक प्रकार से यूं समझे कि उनको पूर्ण करने के लिए वो पिछली तरफ चल पड़े हैं। और इसका जो प्रभाव फिर मिलेगा वो शनि की जो दृष्टियां हैं अब उनमें जो है कहीं ना कहीं जो है कमजोरी शनि महाराज की हो जाएगी, वीक कंडीशन में होंगे और उसके वजह से फिर उन सभी भावों से आपको जो है वो शुभ परिणाम इन दिनों में मिल सकते हैं। तो कोई बड़ा काम आप करना चाह रहे हैं, कुछ परिवर्तन जीवन में लाना चाहते हैं, रोजगार को लेकर के विशेष तौर पर कामकाज को, काम धंधे को लेकर के, व्यापार को लेकर के, जीवन के एक जी, जीवन शैली जो आपके है उस ढर्रे को बदलने के लिए अगर कोई समय हो सकता है मीन राशि वालों के लिए तो ये वो समय हो सकता है। 29 जून से ये परिस्थिति आरंभ है और 15 नवंबर तक का समय। सबसे पहले शनि महाराज की बात करने वाला हूं मैं आपके बारहवें भाव में। बारहवें भाव में वक्र गति से हो गए हैं। सबसे पहला प्रभाव तो ये जो देने वाला है ये आपके व्यर्थ के खर्चों को लेकर के है। जो नुकसान बिना किसी बात के आपका खर्चा यहाँ पर बना हुआ था, अब ये खर्चे के कारण हो सकते हैं किसी रोग में खर्चा हो, बीमारी पे पैसा लग रहा है आपका। दूसरा यहाँ पर विशेष तौर पर व्यर्थ की यात्राएं हैं। ऐसा काम आपके पाँव में, ऐसी यात्रा लगी हुई पाँव में कि आप वर्तमान समय में चले जा रहे थे और बिना किसी फायदे के नुकसान इन यात्राओं में आपने झेला है, ये परिस्थिति बनी थी। तीसरा यहाँ पर जो नुकसान रहता है वो रहता है किसी न किसी रूप में किसी रोजगार को लेकर के, कोई इन्वेस्टमेंट को लेकर के आपने कहीं किया होगा, वो नुकसान का सौदा आपका हुआ होगा। तो अब वो परिस्थितियां बारहवें भाव से लेकर समाप्त होती हुई नजर आएंगी।
बीमारी पर, रोग पर, कोर्ट कचहरी मुकदमा पर जो पैसा वकील को जा रहा है, डॉक्टर को जा रहा है, जो नुकसान आप झेल रहे हैं, उसमें शनि महाराज की वक्र गति, उल्टी चाल जो है वो कहीं ना कहीं उसमें कमी करेगी। आपको उसके अच्छे परिणाम यहाँ पर मिलने शुरू हो जाएंगे। रोग समाप्त हो जाए, कोर्ट कचहरी मुकदमा लिटिगेशन में विजयश्री आपको प्राप्त हो जाए, ये प्रयास शनि महाराज का यहाँ पर दिखाई देगा। उसके पश्चात बारहवें भाव में जो शनि होता है, ये कहीं ना कहीं गृहस्थ जीवन में भी दुख तकलीफें देता है। संबंध विच्छेद हो जाते हैं, संबंधों में कटुता आ जाती है, तो अब वो संबंध भी मधुरता में परिवर्तित हो जाए, इस प्रकार से मीन राशि वालों के लिए दिखाई दे रहा है। विदेश में जो लोग बसे हैं, विदेश में खास तौर पर जिनका कोई व्यवसाय है, नौकरी करते हैं, काम धंधा है, उसमें जो परेशानी दिक्कतें आप झेल रहे थे <clears throat> उसमें वर्तमान में आप कमी महसूस करेंगे। तो ये 137 डेज में आप जो है वो इन परेशानियों से मुक्ति प्राप्त करते हुए नजर आएंगे। मीन राशि वाले जो विदेश में है, और विशेष तौर पर कोई अब अगर आप काम करना चाह रहे हैं, कोई नया रोजगार करना चाहते हैं, कोई नया बिजनेस करना चाह रहे हैं, तो उसमें शनि यहाँ पर पूर्ण रूप से आपकी मदद करेंगे। उसके पश्चात शनि की ये जो समझ है, जो शनि की जो एक प्रभाव है, जो आपकी राशि पर साढ़े साती का प्रभाव लिए हुए है, लगन पर जो चंद्रमा है उसको दुष्प्रभाव में लिए हुए हैं, तो उसका प्रभाव अब यहाँ पे कम होगा। तो सबसे पहला परिणाम ये होगा, जो गलतियां आपने की हैं, जो नुकसान आपके गलत निर्णयों की वजह से इससे पहले हो रहे थे, जो उसकी वजह से आप मानसिक रूप से चिंतित हैं, व्यथित हैं और खिन्नता मन में बनी हुई है, एक तरह से व्यक्ति जो है निराश हो जाता है, वो परिस्थितियां अब जो है वो आशा में बदलती हुई नजर आएंगी। नई आशा की किरण इस समय आपको नजर आएगी। जो आपके प्रयास हैं, जो आपके डिसीजन मेकिंग है, जो आपका निर्णय है, वो इस समय बहुत अच्छा होने वाला है। और साथ ही साथ इस समय जो है वो शारीरिक क्षमता, स्ट्रेंथ भी व्यक्ति की बढ़ती है, क्योंकि जब मन खिन्न होता है तो व्यक्ति कोई काम करने के बाद उसका मन नहीं होता है, ऊर्जा कम रहती है। परंतु वर्तमान में ये परिस्थिति इस प्रकार से बनेगी कि शरीर में ऊर्जा का संचार होना है, शक्ति का संचार होना है और कहीं ना कहीं कार्य करने के लिए आप आगे बढ़ें, कर्मठता से आगे बढ़ें। ये प्रभाव जो है वो शनि महाराज की वक्र गति से आपको प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। तो अच्छी परिस्थिति है, प्रयास करें, इस समय सफलताएं आपके कदम चूमती हुई नजर आएंगी। तीसरी दृष्टि शनि महाराज की जो आपके दूसरे स्थान पर है, जिसको धन भाव कहा जाता है, रिसोर्सेज कहा जाता है, वित्त कहा जाता है, जिसमें भी आपको परेशानी चल रही थी, पैसा टिक नहीं रहा था, आया पैसा, एक हाथ से पैसा आया, दूसरे हाथ से पैसा चला गया, या किसी को पैसा दे रखा था, उधार आपने दिया है, पैसा वापस नहीं आ रहा है, जमीन से संबंधित, मकान से संबंधित कोई इन्वेस्टमेंट करके रखी है, उसमें आपको कोई फायदा नहीं, वो भी नुकसान का सौदा। कुटुंब परिवार में संबंध विच्छेद, उनकी तरफ से कोई मदद नहीं, सभी लोग विमुख हो जाएं, इस प्रकार की परिस्थिति शनि की पहले बनी हुई थी, परंतु अब परिवर्तन है। अब ये जो परिवर्तन है ये शुभता के लिए, जिसमें आपको कुटुंब का साथ मिलेगा, फैमिली के साथ जो होता है संबंध सुधर जाते हैं, पारिवारिक संबंध सुदृढ़ हो जाते हैं। जो इससे पहले आपके अंदर एक सेल्फिशनेस थी अपने परिवार को लेकर के, वो कहीं ना कहीं दूर होगी। इस समय जो है आप उनका ध्यान रखेंगे, उनके प्रति अपने जो कर्तव्य है उसको पूर्ण रूप से अच्छे से निभाएंगे। और धन से संबंधित, फाइनेंस से संबंधित, वित्त से संबंधित जो भी परेशानियां इससे पहले आप झेल रहे थे, उसमें कहीं ना कहीं ये गोचर आपकी कमी करेगा। तो पैसों की कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो इसका मतलब है कहीं रोजगार लगने का चांसेस बन रहा है, किसी को पैसा दिया है पैसा वापस आ जाए, जो भी इन्वेस्टमेंट आपने की है उसका आपको अगर नुकसान हुआ था पहले, तो अब वो मुनाफा या प्रॉफिट इस समय आप कमाते हुए नजर आएंगे। और यही सभी चीज़ें मुख्य तौर पर आपके रोजगार को लेकर के रहने वाली है। रोजगार इसमें बहुत मुख्य तौर पर भूमिका निभाते हुए नजर आएंगे। शनि की सप्तम दृष्टि आपके शत्रु रिपु दमन के रिपु स्थान पर है, छठे स्थान पर है। तो यहाँ पर जैसे मैंने पहले कहा कि शत्रुओं का नाश अब करते हुए नजर आएंगे, रोगों का नाश करेंगे। और जो लोन से संबंधित जो आपके ऊपर कर्जा चल चढ़ा हुआ है, इस पीछे जब जब से साढ़े साती का दुष्प्रभाव है, कर्जे के बोझ तले आप दबे हुए हैं, तो उसमें कहीं ना कहीं से आपको राहत मिलेगी। कोई इस प्रकार सा कहीं से पैसा मिल जाए या ऐसी कोई परिस्थिति बन जाए जिसमें आप अपना उधार चुका सकें। लोगों को जो आपके दरवाजे पे आकर के आपको परेशान कर रहे हैं उनसे आपको शांति राहत मिल जाए कि आप उनको पैसा आपने वापस कर दिया है। तो शनि महाराज की परिस्थिति यहाँ दिखाई दे रही है। और जो छह प्रकार के रोग शोक ताप होते हैं शारीरिक, मानसिक तौर पर, आर्थिक तौर पर, उसमें कहीं ना कहीं आपको राहत मिलती हुई नजर आएगी। तो अच्छी परिस्थिति है रोजगार के लिए। सर्विस सेक्टर में जो लोग आगे बढ़ना चाहते हैं, कोई काम करना चाहते हैं, उसमें सफलताएं मिलेंगी। जो आपके विरुद्ध षड्यंत्र हैं जॉब के क्षेत्र में, कार्य क्षेत्र में, उसमें कहीं ना कहीं शनि महाराज आपकी मदद करेंगे और उन लोगों को जो आपके विरुद्ध इस प्रकार का प्रयास करते हैं उनको नुकसान झेलना पड़ सकता है। शनि की अगली दृष्टि जो दशम दृष्टि है, कर्म की दृष्टि है, कार्य क्षेत्र की दृष्टि होती है, जिसमें शनि महाराज कर्म के क्षेत्र में व्यक्ति को आगे बढ़ाते हैं, वो दशम दृष्टि में प्रभाव होता है। और वो दृष्टि तो आपके कर्म स्थान पर ही है। टेंथ हाउस में शनि की दशम दृष्टि यहाँ पर आपके दिखाई दे रही है और उसका प्रभाव जो आपके पास रहने वाला है, भाग्य स्थान पर जो उसकी दृष्टि पड़ने वाली है, कर्म क्षेत्र में जो जो आपका दशम स्थान है, उसके साथ साथ जो इसकी दृष्टि है वो भाग्य स्थान में है। नवम भाव में शनि महाराज अपनी दशम दृष्टि से जो है आपके भाग्य संबंधी विषयों में बहुत उन्नति, बहुत तरक्की प्रदान करते हुए नजर आएंगे। तो अब ये जो कर्म आपका होने वाला है, जो कार्य क्षेत्र होने वाला है, कालपुरुष कुंडली के हिसाब से दशम स्थान होता है, परंतु आपकी जन्म कुंडली में ये भाग्य स्थान है, नवम भाव है। तो नवम भाव से संबंधित कर्मों में इस समय आपको शुभता प्राप्त होगी, जिसमें विशेष तौर पर मैंने कहा कि भाग्य का साथ मिलेगा। पिता से संबंधित कोई जमीन का मसला है, पिता से संबंधित कोई और आपके दुख तकलीफें, कष्ट कलेश है, उसमें समाप्ति होगी। पिता का स्वास्थ्य ठीक नहीं चल रहा है, उसमें ठीक रहेगा। और साथ ही साथ कोई मान सम्मान, नौकरी को लेकर के, रोजगार को लेकर के, प्रमोशन का हो गया और पैसों की इंक्रीमेंट आपको लग जाए नौकरी में, आपका जो है पैसा बढ़ जाए, सैलरी बढ़ जाए, इस प्रकार की परिस्थिति मीन राशि वालों के लिए दिखाई दे रही है। यात्राओं का ये बहुत उत्तम समय हो सकता है, लंबी दूर की यात्राएं जो कि आपको भाग्य वृद्धि दें, धार्मिक क्षेत्रों की यात्राएं जो आपको पैसा दें, मुनाफा दें, लाभ कमाएं आप, भाग्य आपका उन्नत हो, प्रशस्त हो, इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। उच्च अध्ययन के लिए भी बहुत अच्छा समय समय चल रहा है मीन राशि वालों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है, गृहिणियों के लिए बहुत अच्छा है। और साथ ही साथ जो कृषक हैं, किसान हैं, लेबर क्लास है, इन सभी के लिए शनि महाराज का ये जो गोचर है वक्र परिस्थिति में, ये परिवर्तन की लहर है 137 डेज के लिए, इसका मीन राशि वालों के लिए बहुत शुभ प्रभाव रहने वाला है। तो ये था मीन राशि वालों के लिए शनि की वक्री गति का क्या प्रभाव होगा उस पर एक छोटा सा वीडियो।
घर में नहीं टिकती खुशियाँ, जॉब में नहीं मिल रही कोई ग्रोथ, तुम्हें दिए गए नंबर और ईमेल आईडी पे कांटेक्ट करने की ज़रूरत है, जिससे तुम्हें सारी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन मिल सके, क्योंकि तुम्हारे घर, फैक्ट्री में दिक्कत है वास्तु की। तुम्हें एस्ट्रोलॉजी सीखने में इंटरेस्ट, तो जल्दी से आ जाओ बेसिक से एडवांस तक की एस्ट्रोलॉजी सीखने के लिए।
उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.